आज shrikant tyagi के समर्थन में त्यागी समाज के लोगों ने महापंचायत की.लेकिन पहली बार shrikant tyagi की पत्नी ने अपनी चुप्पी तोड़ी है। shrikant tyagi की पत्नी अनु त्यागी ने IndiaTv से बातचीत की। अनु त्यागी ने कहा, shrikant tyagi से गलती हुई, लेकिन उसके बाद shrikant tyagi को साजिश के तहत फंसाया जा रहा है। shrikant tyagi की पत्नी अनु त्यागी ने कहा कि उनके साथ जो नाइंसाफी हुई है उसकी भरपाई कौन करेगा। IndiaTv संवाददाता अमित पालित ने अनु त्यागी से बातचीत की।
अनु जी, आप लोगों का पक्ष हमें क्लियरली कभी नहीं मिल पाया। आज आपने तय किया कि आप IndiaTv से बात करेंगी। क्या वो बातें हैं जो लगातार मीडिया में आ रही हैं, उसको आप समझती हैं कि पूरी तरह से दरकिनार कर रही हैं कि क्योंकि लोग तो यही कह रहे हैं ना कि shrikant tyagi आपके पति ने महिला से बदतमीजी की, उनको धक्का दिया।
जैसा कि पिछले कुछ दिनों में जो सब कुछ हो रहा है, ठीक है कि हाँ, मैं उस बात को खुद भी कहती हूँ कि ठीक है, मेरे बत-, पति ने थोड़ी सी गलती की, एक महिला के साथ बैड वर्ड्स यूज़ किए, लेकिन उसके पहले की स्टोरी किसी ने जानने की कोशिश नहीं की। मैं तो आप सब लोगों को पहले, शायद आप लोग मेरे पास पहले मुझे आने दिया होता आप लोगों को मेरे पास, तो मैं आपको तभी भी बताने की कोशिश करती। ये जो सारा सब कुछ हुआ है उन सब में सबसे पहले मैं ही वहाँ खड़ी हुई थी सिक्योरिटी गार्ड्स के साथ। अभी तो जैसा कि मुझे सब कुछ देख के लग रहा है, ये महसूस हो रहा है कि सिक्योरिटी भी मिली हुई थी। कहीं ने कहीं भी किसी ने ये नहीं कहा कि वहाँ पहले मैं थी। जब मैं वहाँ खड़ी हुई थी तो तब वो महिलाएं तब क्यों नहीं आई थी? उसके बाद जब मैं अपने बच्चों को लेने के लिए चली गई, वो महिला आकर मेरे ड्राइवर, मेरे मैनेजर के साथ बदतमीज़ी कर रही थी। फिर उसका फ़ोन मेरे पास आया कि भाभी एक महिला आई है, वो पेड़ों को तोड़ रही हैं और गाली गलौज कर रही हैं। मैंने उसको बोला कि रुको मैं आती हूँ, लेकिन वो महिला रुकी नहीं, तो इसी बीच में मेरे हस्बैंड बाहर चले गए। वीडियो जहाँ भी मैंने देखा कि आप लोगों के माध्यम से मैं भी वो सब कुछ चीज़ देख रही हूँ जो आप लोग सब लोग चला रहे हो। जैसे ही वो लेडी ऐसे करती है ना, आप लोगों की वीडियो कट हो जाती है। आप लोगों ने पूरी वीडियो देखो कि वो महिला भी कर रही है सब कुछ, लेकिन वो चीज़ दिखाई नहीं जा रही है। जो उससे पहले हुई, मेरे हस्बैंड ने बहुत प्यार से उसके साथ ऐसे वर्ड्स यूज़ किए थे, बहुत सभ्यता के साथ, मैनर से, कि मैडम आपको प्रॉब्लम क्या है, परेशानी क्या है, पेड़ मत तोड़ना। ऐसा कहने पर उस महिला ने दोबारा और दो पेड़ तोड़े। फिर मेरे हस्बैंड ने बोला मैडम अब तो तोड़ दिया, अब मत तोड़ो। तो कहती है तोड़ूंगी, बता तू क्या कर लेगी। वो सारी चीज़ें कुछ नहीं दिखाई गई हैं। बदतमीज़ी पहले उसने शुरू की है। बस फ़र्क यहाँ इतना था कि मेरे हस्बैंड, हम लोग, मैं, मेरे हस्बैंड या मुझे ले लो, हम लोग ज़रूरी, हम एक, हम वेल एजुकेटेड हैं, गांव से बिलोंग करते हैं, लेकिन हम लोगों के अंदर है ना एक ये नहीं है कि किसी बात को कैसे मैनिपुलेट करके रखा जाए। उन लोगों के आपने देखा कि हस्बैंड उसकी वीडियो बना रहा है, उसके आसपास आप लोगों ने देखा भी होगा कि उन लोगों ने जो वीडियो वायरल किया है वो किसी एक फोकस करके वीडियो नहीं थी, इधर उधर चारों तरफ से कैमरे लगे हुए थे। और शुरुआत उन्होंने सिर्फ वहीं से दिखाई जहाँ मेरे हस्बैंड से थोड़ी सी गलती हो गई, वो आवेश में आकर उनसे निकल गए। और जबकि वो कह भी चुके हैं कि मुझे अफसोस है उस बात के लिए, और हम भी कह रहे हैं हमें भी अफसोस है, क्योंकि मैं भी कहीं ना कहीं एक महिला हूँ, मेरे साथ भी अगर कोई ऐसा करता है तो मुझे भी बुरा लगेगा। उस षड्यंत्र, जो षड्यंत्र मेरे पति के खिलाफ रचा गया, और कहीं ना कहीं वो जो महिला थी उसको पहले से ही महेश शर्मा की शह थी, जो हमारे सांसद हैं महेश शर्मा जी, खुद सोचो कि उनका क्या ऐसा पर्सनल वो था कि वो यहाँ आए। जिस दिन मेरा घर तोड़ा गया था, एक बार भी उनको ये महसूस नहीं हुआ कि चलो महिला वो है तो महिला मैं भी हूँ ना। जब मेरे हस्बैंड यहाँ नहीं थे तो बल्कि उनको तो ये कहना चाहिए था ठीक है अगर लीगल या इलीगल है उसकी कार्रवाई की जाएगी, अभी महिला अंदर अकेली है, घर ना तोड़ा जाए। अभी आप मेरे घर के अंदर जाकर देखोगे तो आप, मैं आपको बता रही हूँ, मैं ग्रामीण महिला हूँ, मैं स्ट्रॉन्ग हूँ मेंटली और फिजिकली भी। अगर मेरी जगह कोई और महिला होती ना तो शायद वो सुसाइड कर चुकी होती। आप मेरे घर के अंदर जाकर तो देखो क्या क्या हो रहा है, बाहर भी देखो। अभी आप मेरे भाई साहब के साथ जाना, वो आपको लेकर जाएंगे और वो आपको ये दिखाएंगे कि मेरे लीगल घर को सिर्फ जो मैंने बैल्कनी को कवर किया हुआ था, बस फ़र्क इतना था कि हमने थोड़ा सुंदर बना दिया था। उसको इलीगल कह कह कर वो लोग तालियां बजा रहे हैं। ये सभ्यता है, ये एजुकेशन है कि किसी का, मैं तो कहती हूँ अगर मेरे दुश्मन का घर भी टूटेगा ना तो मैं कभी ताली नहीं बजाऊंगी।
आप तो कह रहे थे षड्यंत्र हुआ है, लेकिन ये षड्यंत्र क्यों हुआ, किस लिए और किसकी वजह से हुआ?
बिल्कुल आप सही कहेंगे, आपको मैं उसके बारे में भी बताऊंगी। दो तीन साल पहले, दो साल पहले मेरे हस्बैंड ने तीन साल पहले एक एफआईआर की थी, रजिस्टर्ड भी है वो, मुझे नहीं पता क्योंकि मेरे हस्बैंड तो साथ है ही नहीं, अगर शायद होते तो मैं उसका प्रूफ भी आप लोगों को देती। डॉक्टर महेश शर्मा जी के ख़िलाफ़ जो उनका ये हॉस्पिटल है उसके टनल को लेकर कुछ वाद विवाद हुआ था, तो कहीं ना कहीं उनको ये डर था। और इससे अलग मेरे हस्बैंड मोदी नगर विधानसभा से टिकट लेने भी गए थे दो बार। वो फ्यूचर में अभी आने वाले समय में अपनी बेटे और बेटी को वहाँ से चुनाव लड़वाना चाहते थे। तो कहीं ना कहीं आप खुद देख सकते हैं कि एक सांसद जो हैं उनको इतनी बड़ी जगह बैठाया गया है और वो यहाँ पर ऐसा उनका क्या पर्सनल इंटरेस्ट रहा कि वो यहाँ एक छोटे से पौधे को तोड़ने को लेकर गलती की, क्या हस्बैंड से आवेश में आकर गलत शब्द निकल गए। उसको मैं आज भी माफ़ी मांगती हूँ, मेरे पति ने भी कहा है, मेरे पति shrikant tyagi ने भी बोला है, लेकिन इन लोगों का फिर भी उसके बावजूद मन नहीं भरा है।
उनका क्या ये तो था कि पर्सनल कि वो तीन बार मेरी सोसाइटी में आए।
और चीज़ जो आपने लगातार आप क्योंकि कह रहे हैं आप सुन रही थी, जो हमने भी सुना, उनका कहना था कि श्रीकांत के साथ बहुत बाउंसर्स घूमते थे, या तो कभी वो जिम में जाते थे तो वहाँ पर बताया जाता है बाउंसर्स पहुँचते थे, स्विमिंग पूल में भी वहाँ पर जब होते थे फैमिली तो उनके वहाँ पर भी बाउंसर पहुँचते थे। ये बात क्या सही है कि बाउंसर्स लेके आप लोग घूमते थे, लोगों को डराते थे, ऐसा कुछ है?
देखो, आपकी बात का तो मैं यही जवाब दूंगी। हमारी सोसाइटी में जो कि ये लोग कहते हैं सत्तर लाख के कैमरे लगे हैं, वही जो रजिस्टर्ड नहीं है ए ओ, उन लोगों का कहना है सत्तर लाख के कैमरे लगे हुए हैं। तो उन सत्तर लाख के कैमरे में तीन दिन पहले मेरे हस्बैंड जिम गए थे। चलो पंद्रह दिन पहले देख लो, इनके पास एक्सेस तो होना चाहिए ना, एक बार जाकर चेक तो करें कि मेरे हस्बैंड कितने गनर्स के साथ जाते थे। मेरे हस्बैंड मीटिंग के लिए जब भी घर से बाहर जाते थे तब अपने personal security guards, bouncer, bouncer and security guard में बहुत फ़र्क है, जो कि इनको नहीं पता। शायद ये ज़्यादा सभ्य हैं, हम एजुकेटेड नहीं हैं, शायद कम है, पर मेरे मानने से तो एक डिफरेंस होता है। उनके पास लीगल वेपन होता है जो गवर्नमेंट उनको प्रोवाइड करती है। जो कोई आर्मी रिटायर्ड थे, कोई फौजी में, कोई फौज थे, कोई किसी हर चीज़ों की उस एक्स सर्विसमैन थे। तो क्या इन लोगों ने कहा हमें डर लगता था कि कहीं उनकी गन ना चल जाए? ये तो बेतुकी बातें हैं।
तो अब हम उनके साथ जाके देखते हैं कि जिसका जिक्र वो कर रही हैं कि सिर्फ एक व्यक्ति नहीं है, यहाँ बहुत सारे लोगों का उनका कहना है कि इस तरह की कंस्ट्रक्शन है। तो आप चलिए तो हम देखते हैं।
पहले मैं आपको अपना किचन दिखाती हूँ, जिधर इन लोगों ने मेरे लीगल को लीगल कहकर तोड़ दिया गया, अब कि मैं और मेरे बच्चे घर के अंदर थे। आप आओ, आप खुद देख सकते हो कि मेरी उधर मशीन रखी हुई थी, ये सभी का वॉशिंग एरिया है। देखो सब लोग कपड़े सुखाते हैं, सबका कवर है, उतना ही मेरा कवर था। फ़र्क सिर्फ इतना है, ग्राउंड फ्लोर वाले लोगों को ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है कि ऊपर से कुछ भी कचरा गिरता है। इवन ये अथॉरिटी ने परमिशन भी दी है,
कि आप इतना कवर कर सकते हैं
ऊपर से हम अपना कवर कर सकते हैं। हमने तो बल्कि पारदर्शी कवर कर रखा था,
बेसिकली, मतलब ये आपका एक यूटिलिटी एरिया था जिसको आपने कवर किया था
कवर भी टॉप से किया था ताकि कोई गंदगी ना करे।
नीचे।
फ्रंट से हमारा कुछ कवर नहीं था, प्लैंक सिर्फ वुड के थे। कुछ लोगों ने लोहे के लगाए हैं, कुछ लोगों ने प्लास्टिक के लगाए हुए हैं, बस हमने वुड के लगा दिए थे।
ठीक है, चलिए बाहर देखते हैं, क्योंकि देखिए अनु जी का कहना है कि आ, सबको नोटिस मिले लेकिन कार्रवाई उनके ऊपर हो जाती है, बाकी लोगों की कार्रवाई क्यों नहीं हुई? तो इसको हम सामने सामने देखना चाहते हैं। तो हम अभी बाहर आ चुके हैं और अब हम जहाँ जा रहे हैं उसको आपने लगातार लाइव देखा होगा अपने टीवी चैनल्स पर, टीवी पर, क्योंकि लगातार ये दिखाया गया था किस तरह से यहाँ पर कार्रवाई हुई थी। और यही देखिए वो एरिया है जहाँ पर ये पूरा वाकया हुआ था। ये शायद वो जगह थी जहाँ पर वो वीडियो बना था, ये है ना।
बिल्कुल, ये जो गोल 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 मिट्टी के घेरे दिख रहे हैं, यहाँ मेरे चार पाँच साल पुराने पेड़ थे जिनको तोड़ना बिल्कुल इलीगल है, तोड़ दिया। और ये जो बाउंड्री दिख रही है ना, ये कच्ची मिट्टी की, यहाँ हम छः इंच के पौधे लगा रहे थे, जिसको एक एनक्रोचमेंट कह रहे हैं ये।
वो तो मेरा लीगल एरिया है जो सबके पास है, देखो उनके पास भी है, ठीक है।
ठीक है, बाउंड्री जो लगा हुआ है।
वो अभी फ़िलहाल उन्होंने नहीं खरीदा है, टेनेंट है, तो टेनेंट्स को कहीं ना कहीं ये लगता है कि हमारा घर है नहीं है तो हम क्यों कवर करें। तो जितने लोगों की बैल्कनी कवर है वो 99% लोग ओनर्स ही हैं। सामने देखे बिल्कुल डिट्टो ऐसे, बिल्कुल जैसा वो एग्जैक्ट दिख रहा है ऐसे मैंने अपने घर को किया हुआ था। इवन इन्होंने तो ऊपर से पारदर्शी नहीं है, मेरा तो ऊपर से ग्लास लगा हुआ था।
हम्म, ठीक।
अब आप खुद देखें,
अच्छा, ये जो आप बता रहे हैं कि आपकी तरह इन्होंने कर रखा है, तो ये नहीं तोड़ा गया?
आप खुद देखो ना, मैं भी तो यही कह रही हूँ। आप दिखाएं इवन आगे चलते हैं, चलो ये तो बेचारे इन्होंने हमारी तरह कवर किया हुआ है, उनका भी, मेरा भी गलत नहीं था, गलत उनका भी नहीं था, लेकिन नोटिस जब सबके पास पहुंचा तो तुरंत कार्रवाई क्यों नहीं करी जा रही है, मेरे खिलाफ क्यों की जा रही है? क्योंकि हम षड्यंत्र का शिकार हुए हैं।
हम लोग जाना चाहते हैं, क्योंकि मैं इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि एक जब श्रीकांत आए तो श्रीकांत ने बोला कि मैंने गलती हुई, मैं मानता हूँ, इसलिए मैं कह रहा हूँ क्योंकि उसकी वजह से शायद आपके, आपको आपके बच्चों को बहुत लंबा झेलना पड़ा। वो दो तीन दिन जो वो नहीं रहे ना, और मीडिया में लगातार यही सवाल उठता रहा, आपको लगता है कि शायद उस वजह से आपके ऊपर और आपके परिवार के ऊपर बहुत ज़्यादा एक प्रेशर आया, मेंटल प्रेशर?
तो इसका मतलब तो आप ये समझ रहे हो कि अगर किसी इंसान से गलती हो जाए तो उसकी गलती को तुम गुनाह बना दो, उसकी गलती को तुम घर को तोड़ दो।
तो आपको लगता है गुनाह बन गया ऐसा है? आपको लगता है कि इस वजह से बना क्योंकि वो सामने नहीं आए?
बना, बन गया नहीं था, बना दिया। मैं कह रही हूँ ना, छः इंच के पौधों को ना तोड़ने के लिए मेरे हस्बैंड पर छः धाराएं लगाई गई, छः लोगों पर गैंगस्टर लगाया गया, मेरा घर तोड़ दिया गया, मुझे थाने में बिठा दिया गया तीन दिन, मुझे नौ बजे रात के टाइम यहाँ पुलिस लेके जाती है।
अच्छा, आपकी बात हुई उनसे अभी?
मेरे हस्बैंड से नहीं नहीं, मैं जा ही नहीं पाई उनसे मिलने के लिए, क्योंकि मेरे सभी समाज के लोग मुझसे मिलने के लिए, मेरा, मेरी आवाज़ को आगे बढ़ाने के लिए आ रहे हैं, तो मेरा समय उनके साथ निकल जा रहा है, मैं जा ही नहीं पा रही हूँ।
हाँ, अभी मतलब मुलाकात नहीं हो पाई?
नहीं नहीं, मेरी कोई मुलाकात नहीं हुई। आज पूरा समाज इकट्ठा हो, उनके थ्रू मेरे, मैं चाहूँगी कि उनके पास भी मैसेज पहुँचे, वो भी देखें कि अगर आप नहीं हो तो सारा समाज हमारे साथ खड़ा हुआ है। पुलिस मुझे यहाँ से पकड़ के ले गई है ना, मुझे नहीं पता मेरे हस्बैंड को कैसे पता चल गया कि अन्नू को लेकर चले गए हैं, तो वो घबरा गए। हर कोई घबरा जाता है। देखो इंसान है जो कितना बड़े से बड़ा आदमी हो चाहे कितना छोटे से छोटा आदमी हो, जब वो अपने लिए कोई डिसीजन ले पा-, लेना चाहता है तो वो आराम से नहीं ले पाता। तो बस वही हुआ। लेकिन हमें ये नहीं पता था कि इतनी सी छोटी सी बात के लिए हमारा घर तोड़ दिया जाएगा, हमें घर से बेघर कर दिया जाएगा, हमारे साथ इतना दुर्व्यवहार किया जाएगा। आपको पता है इस बात को चौदह पंद्रह दिन होने को आए हैं, मेरे पास एक घर में एक सिंगल वॉल नहीं है जहाँ पर मैं अपने टावल भी सुखा सकूँ। कपड़े तो बहुत दूर की बात है, मैं स्मेल वाले टावल से नहा रही हूँ मैं और मेरे बच्चे, क्योंकि कहाँ सुखाऊँ मैं? आपको कहीं जगह दिख रही है क्या? मैं यहाँ स्टैंड डालकर अगर कपड़े सुखाऊँ तो लोगों को फिर भी आपत्ति होगी क्या?
अच्छा, ये हटा भी नहीं सकते ये जो चीज़ें हैं।
देखो, मेरा मानना ये है कि जब कुछ इलीगल नहीं, नहीं था तो मैं क्यों हटाऊंगी? अथॉरिटी आएगी वही हटाएगी, या तो सबके टूटेंगे वरना मेरा घर बनवाएगी। दो महीने पहले मेरा घर बना था, मैं अपने घर के आसपास का एरिया दिखा रही हूँ। अभी तो मैंने सिर्फ दो टावर दिखाई हैं, अभी यहाँ बाकी की और टावर है उनमें जाकर देखोगे तो लोहे से बने बने घर हैं जिन्होंने प्रॉपर, देखो सामने देखो उधर, आप एक बार देखो ना उधर जाकर दिख रहे हैं, तो वो कवर नहीं, वो तो प्रॉपर रूम बना दिया गया है।
अच्छा, आखिरी अच्छा, वो आप जो बता रहे हैं, हाँ, वो जो सामने,
हम लोगों ने तो सिर्फ कवर किया है।
अनु त्यागी जी ने एक बात कही कि उनके पति ने गलती की है, उसको ये मानते हैं, उसके लिए उनके पति ने भी कहा, लेकिन इनका ये कहना है कि जो जिस वजह से इनका घर यहाँ पर तोड़ दिया गया, उसी तरह से और भी लोगों के यहाँ पर कंस्ट्रक्शन किए हुए हैं, उनको तोड़ा नहीं गया, सिर्फ इनके ऊपर क्यों कार्रवाई हुई है। और इनका मानना है कि उनके पति के ऊपर जो धाराएं लगी है उसमें कहीं ना कहीं बहुत हार्श धाराएं लगाई गई है, जितनी उन्होंने गलती की उतनी उतनी सज़ा मिलनी चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका IndiaTv से बात करने के लिए।
अभी मैं आपके माध्यम से एक बात और छोटी बात रखना चाहूँगी कि अभी मैं भी महिला हूँ, तो अभी महेश शर्मा जी आए हैं और आकर बाकी के लोगों के लिए भी एकदम इमरजेंसी अर्जेंट ऑर्डर दें।
हाँ बताइए।
जैसे मेरा टूटा तो उनको क्यों नहीं मिल रहा, तो मैं भी तो महिला हूँ, वो भी मेरे लिए आने चाहिए, मेरा भी तो सम्मान बनता है। यहाँ मुझे shrikant tyagi की बीवी ना देखकर एक महिला देखकर आए ना वो मेरे पास, मेरा दुख जानने की कोशिश करें और उनका सबको अर्जेंट नोटिस भिजवाया जाए। और नोटिस क्यों, जैसे मुझे तो दिया भी नहीं गया और तुरंत तोड़ा क्यों नहीं जाए। तो मैं चाहूँगी आप मेरी बात ये ज़रूर रखें।
ठीक है, आपने IndiaTv से बात की, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। कैमरा पर्सन अनुज शर्मा के साथ अमित पालित, IndiaTv Noida.
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।